Season three episode two start होता है और हमें दिखता है कि अब माइक उन लोगों को ट्रैक कर रहा होता है जिनके पास उसका ट्रैकर होता है। वो एक सुनसान जगह मिलते हैं और किसी और को वो ट्रैकर दे देते हैं। जिस आदमी को उन्होंने ट्रैकर दिया होता है, माइक उसे भी फॉलो करता है। फिर वो एक ड्रॉप पॉइंट पर आता है और उस ट्रैकर को छिपा देता है। वह और एक आदमी आता है और ट्रैकर को फिर से लेकर जाता है। ऐसे घूमते घूमते हमें देखता है कि फिर वो ट्रैकर लॉस पोलोस पे आ चुका है। अब इस सीरीज में अब फिर से गस की एंट्री होने वाली है। सॉल को और किम को एक रिसेप्शनिस्ट चाहिए होती है। इसके लिए वो इंटरव्यू लेते हैं तो जो पहले ही रिसेप्शनिस्ट आती है वो सॉल को पसंद आ जाती है। वो अपने इंटरव्यू में बोलती है कि वो बूढ़े लोगों से के साथ काम कर सकती है। वो पहले व्हीकल्स के ऑफिस में होती है जहाँ उनको वो रजिस्ट्रेशन वगैरह देती है। जो ओल्ड लोग होते हैं उन्हें भी उसको रजिस्ट्रेशन देना पड़ता है, तो उनसे अच्छे से वो बात करती है, इसलिए सॉल को वो पसंद आ जाती है। breaking bad में भी सॉल की जो रिसेप्शनिस्ट थी ये यही थी। किम उसका एक्सपीरियंस वगैरह पूछती है और फिर किम को वो इतने पसंद नहीं आ रही होती क्योंकि उसका लीगल बैकग्राउंड नहीं होता, उसने एक्चुअल में कोर्ट में काम नहीं किया होता। सॉल उसे समझाता है कि हमें रिसेप्शनिस्ट की जल्द से जल्द ज़रूरत है क्योंकि मैंने ऐड रन की है और मुझे फ़ोन आना स्टार्ट हो जाएगा, इसलिए मुझे रिसेप्शनिस्ट आज के आज ही चाहिए। किम उस रिसेप्शनिस्ट के एक्सपीरियंस कम होने के बारे में सॉल को बताती है, पर सॉल बोलता है कि वो व्हीकल रजिस्टर करती थी, उसके पास बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, वो बहुत ही पेपर वर्क उसका ज़्यादा होता है, इसलिए वो तुम्हारे लिए भी अच्छी होगी। फिर वो उस रिसेप्शनिस्ट को हायर कर लेते हैं। सॉल का एड रन हो जाता है और उसे कॉल आना स्टार्ट हो जाता है। वो उसे गाइड करता है कि जो बूढ़े लोग होते हैं उनसे तुम्हें अच्छे से बात करनी है, उनकी जो लाइफ है उसमें जा, तुम्हें ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्टेड होना है। जब कॉल आता है तो सॉल वही बैठा हुआ होता है और उसे क्या बोलना है वो समझाता है। जब नेक्स्ट कॉल आता है तो फिर से वो जो ओल्ड लोगों को हैंडल करती है वैसे हैंडल कर रही होती है, पर ये माइक का कॉल होता है। ये जो कॉल होता है माइक का होता है, तो सॉल ही उस कॉल को पिकअप कर लेता है। माइक उसे बोलता है कि तुम्हारे लिए मेरे पास एक काम है। वो उसे लॉस पोलोस आने के लिए बोलता है। जब सॉल वहाँ आता है, माइक ने जिस आदमी का पीछा किया होता है वो लॉस पोलोस हमेशा आता रहता है, उसके पास हमेशा एक बैग होती है। तो माइक ने सॉल को बुलाया होता है। सॉल का काम होता है कि उस आदमी पर सॉल को नज़र रखनी होती है। सॉल फिर अंदर जाता है और कुछ ऑर्डर करता है। जब वो आदमी आता है तो वो आदमी जहाँ बैठता है तो सॉल भी वहाँ आ जाता है। सॉल उस पर कड़ी नज़र रख रहा होता है पर वहाँ कोई भी नहीं आता। हमें फिर दिखता है कि गस्तावो उसके पास आता है, वो क्लीनिंग कर रहा होता है, पर सॉल को एक कुछ भी अटपटा सा नहीं लगता। गस्तावो के साथ उस आदमी का बिजनेस यहीं कंक्लूड हो जाता है और वो वहाँ से चला जाता है। सॉल फिर देखता है कि वो आदमी अपना खाना खाकर उसकी प्लेट डस्टबिन में डालता है। ये बहुत ही नॉर्मल होता है, पर फिर भी सॉल का लग रहा होता है कि इस डस्टबिन में उसने कुछ डाला है। तो सॉल फिर उस डस्टबिन में घुस जाता है और कुछ होगा यहाँ ये देख रहा होता है। फिर वहाँ गस आता है। गस उसे बोलता है कि कुछ प्रॉब्लम है।
सॉल फिर अपनी वॉच वहाँ ड्रॉप कर देता है और बोलता है कि मेरी वॉच यहाँ गिर गई है। बस फिर उसे उसकी वॉच पिकअप करने के लिए मदद करता है। फिर माइक को सॉल आकर बताता है कि वहाँ वो किसी से भी नहीं मिला। माइक को ये इम्पॉसिबल लग रहा होता है और फिर भी माइक अपने कार में बैठकर नज़र रख रहा होता है। उसका ट्रैकर अभी भी वही होता है। माइक को दिखता है कि अब उसका ट्रैकर फिर से मूव करने लगा है तो माइक भी उसका पीछा करने लग जाता है। से रहा नहीं जाता और सॉल के टेम्प के बारे में उसे किसी ना किसी को तो बताना होता है। फिर वो किम को कॉल करता है और बाहर आने के लिए बोलता है। उसके ऑफिस के बाहर वो आया हुआ होता है कि मुझसे पूछती कि क्या हुआ। अर्नी डरा होता है और अर्नी को लग रहा होता है कि उसका अब जॉब जाने वाला है। फिर वो उसे बोलता है कि चक के पास सॉल के खिलाफ एक एविडेंस है। किम बहुत ही गुस्सा हो जाती है और सॉल को ये सब कन्फ्रंट करती है। सॉल बोलता है कि मैंने उसको सब बोला था, पर मुझे पता नहीं था कि उसके पास एक टेप होगी। फिर किम research करती है कि क्या उस टेप से सॉल का कुछ लीगली ट्रबल हो सकता है, पर वो जब research करती है तो उसे पता चलता है कि उससे कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि माइक उस गाड़ी का पीछा कर रहा होता है और उस ट्रैकर के पास जब वो आता है तो वो ट्रैकर रास्ते में पड़ा हुआ होता है। वहाँ एक मोबाइल होता है, फिर वहाँ कॉल आता है। माइक फिर उस कॉल को उठाता है। चक से मिलने उसके घर पर हावर्ड आता है। चक ने उसको बोला हुआ होता है कि अपनी जो कार है वो बहुत ही दूर तुम्हें पार्क करनी है। चक ने अपने लिए एक प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर भी हायर किया होता है। उसका प्लान होता है कि जब सॉल वहाँ आएगा उस टेप को चुराने की कोशिश करेगा, तभी प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर वहाँ होगा और उसे पकड़ लेगा। पास फिर Witness होगा और सॉल फिर ट्रबल में आ सकता है। हावर्ड उसे समझाने की कोशिश करता है कि ये जो तुम कर रहे हो ये उसे गलत लग रहा होता है। वो उसे बोलता है कि अगर सॉल आया भी नहीं तो क्या होगा, और जो इन्वेस्टिगेटर्स की कॉस्ट है ये बहुत ही ज़्यादा हो रही है। हावर्ड उसे बोलता है कि हमें अल्टरनेट स्ट्रैटेजी ढूंढनी चाहिए। चक ने सॉल की टेप बनाई, इसलिए सॉल को बहुत ही गुस्सा आया हुआ होता है और वो चक के घर आ जाता है। वो ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाता है। चक उसका दरवाज़ा नहीं खोल रहा होता तो वो दरवाज़ा तोड़ देता है। सॉल बोलता है कि ये कहाँ है, तुमने टेप कहाँ छिपाई है। उसके डेस्क में वो टेप वो ढूंढ लेता है और वो टेप को वो डिस्ट्रॉय कर देता है। वो चक को बोलता है कि इस छोटी सी चीज़ के लिए तुमने हमारी फैमिली डिस्ट्रॉय कर दी, तुम बहुत ही घटिया आदमी हो, इसलिए तुम्हारी वाइफ ने भी तुम्हें छोड़ दिया। वो बहुत ही गुस्से में होता है और चक के पास वो आता है। वो सॉल का अपने गुस्से पर कंट्रोल नहीं हो रहा होता। फिर वह प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर और हावर्ड वहाँ से निकल जाते हैं। वो अब इस पूरे सिचुएशन में Witness बन चुके हैं। सॉल ने ब्रेकिंग और इंटरिंग भी किया है, उसने एविडेंस को मिटाया है और चक को थ्रेटन किया है। ये अब सीरियस चार्जेस उस पर लग सकते हैं। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।